हेलो फ्रेंज वेल्कम बेक टू सोम्या कॉर्णर आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आज हम सोम्या कॉर्णर में बनाने वाले हैं जो यह हमने पहले इसकी कुर्ती बना चुके हम तो अब मैं लेके आई हूँ उसका दूसरा पार्ट जिसमें आम आपको बनाना सिखाऊंगी दोती सलवार यह कुर्ती की वीडियो आपने अगर नहीं देखी अभी तक तो लिंक में इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी फटाफट से जाके आप चेक कर लीजे देखे कितना देखने में सुन्दर यह सूट लग रहा है और पहले हमने कुर यह सवा 2 मीटर कपड़ा लेकिन मेरा जो कपड़ा था वह बहुत इसका चोड़ा अरस था तो मेरे को यह बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा रह गया दो में बहुत आराम से बनके तयार हो जाती तो मैंने डबल फोल्ड में इसको विछा लिया था इसका एक कोना उठाते में समोशे की से बोलते हैं वो मैं शेप इसको दे दूँगी एक कोरन से इस तरह से इसको फोल्ड कर दूँगी तो इस तरह से बिल्कुल कोने मिलाते हों मैंने अच्छे से इसको फोल्ड कर लिया है अब यह देखे जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा रह रहा है इसको मैं निका कर लीजिएगा अब यहां से हम क्योंकि कॉर्णर में से जो हमारी धोती सलवार है वो थोड़ा सा उपर खिचती ही खिचती है तो इसलिए मैं यहां पे 2.5 इंच जो है वो छोड़ के उसके बाद मार्किंग करूँगी तो मैंने यहां पे 2.5 इंच के करीब छोड़ लिया है उसके बाद मैं यहां पे 35 पे मार्किंग करूँगी क्योंकि मेरी जो दोती सलवार है उसकी लंबाई जो है तैयार वो रहेगी 39 इंच तो 39 इंच के लिए क्योंकि मिर को 7 इंच के इसमें बैल्ट भी अड़ करनी है तो 39 इंच के लिए मैं इसमें 35 पे निशान लगाऊंगी तो यह देखे 35 पे मैंने यहां पे मार्किंग कर ली है यह थोड़ा सा मैंने छोड़ दिया था अब यहां पे पहुंचे के लिए शुरू बिलकुल नीचे से हम निशान लगाएंगे पहुंचे के लिए है हमें थाठी फाइव इंच पे निशान लगा लिये है यह था तरह से हम टेरा इंचे तेेप रखते हुए दो इंच पे अप जितना चाहें इससे ज़्यादा नहीं लीजेगा लेकिन दो से देड़ इंच काफी है ये निशान हमने इस तरह से दोनों साइड लगा लेना है इस तरह से और इस निशान को इस निशान से इस तरह से मिला देंगे ये देखे इस तरह से अब इस वाले कॉर्णर पे हमने दे दिनी है आधे इस तरह से आधे हिंच का निशान लगाती हलकी सी गुलाई दे देंगे और फिर यहां से हमने यह कट कर देना है अब यह देखे ऊपर का जितना भी हिस्सा था मैं आपको पहले भी बता रही थी कि मैंने पहले उसको कट कर दिया अभी मेरा दो टुकडों में हिस्सा बच गया तो आप यह गलती मत कीजिएगा अब यहां निशान लगाने के बाद अगर मैं यह कपड़ा कट करती तो एक साथ पूरा कपड़ा मेरा निकल के आ जाता है अब उपर का मैंने एक्स्ट्रा कट कर दिया था तो यहां पे जो मैंने आसन के लिए निशान लगाया था उसको मै कट कर रही हूँ, यह देखिए, यह आसन हमारा कट हो गया है, यहां से इस तरह से, यह देखिए, यह हो गया आसन कट, और अब यहां पे जो हमने साड़े चेंच पहुंचे के लिए निशान लगाया था, यहां पे भी हम हलकी सी cutting दे देंगे जिससे की पहचान हो जए यह देखिए बिल्कुल हलका सामने यहापे कट दे दिना है अब इसकी यह जो आश्न का हमने निशान लगाया था उसके दूसरी साइड जो कॉर्नर बन रहा है उसके हमने निशान लगाना है यहाँ पर देखिए इस तरह से कोने से हमने देड़ इंच का निशान लगाना है इस तरह से और इस देड़ इंच के निशान से हमने हलकी सी गुलाई दे दिनी है यह यह देखिए इस तरह से हलकी सी गुलाई हमने दे दिनी है देड़ इंच के निशान से इस तरह से बिल्कु तो यह लेजिए, यह हमारी कटिंग हो गई है, अब काट लेते हैं इसके लिए बैल्ट, तो यह बैल्ट हमने देखिए, कपड़ा जो इसी में से बचा हुआ था, कपड़ा हमने ले लिया, 7 इंच के हम इस पे बैल्ट लगाएंगे, 7 इंच की चोड़ाई रहेगी, और बैल् यह बैल्ट हम यहां से कट कर ले रहे हैं, इस तरह से निशान लगाते विए बैल्ट हम यह कट कर देंगे, यह देखिए, निशान मैंने लगा दिया है, यह देखिए, इस तरह से, अब यहां से बैल्ट कर देंगे, और चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो अपसे रिक्वेस्ट है, आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूर थे, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अपने नियर और डियर होती है कि कौनसा आसन हमने सीलना है, तो इसमें हमें लिव पार्ट मिलेंगे, तो दोनों पार्ट को अलग-अलग कर लेना है, और एक आसन उधर से उठाएंगे, एक हिस्समा उधर से उठाएंगे, और उनको स्टिच कर देंगे, इसտ तरह से फिर नों साइड का होगा, द उपर से मैं लास्टिक डालूंगी तो मैं लास्टिक के लिए भी इस तरह से फोल्ड करके और फिर बाद में लास्टिक डालूंगी तो मैं बैल्ट और यासन दोनों तयार कर लेती हूं फिर आपको दिखाती हूं यह देखे मैंने बैल्ट तयार कर ली है उपर से मैंने इसको हलका सा फोल्ड दे दिया जिससे कि आप नाडा या फिर जो भी आप इसमें डोरी या फिर लास्टिक डालना चाहिए उडल जाए अब यह देखे इसमें निशान लगा लेते हैं तो यह स्टीचिंग है जो यह दूसरे के उपर इस तरह से रखनी है और कॉर्णर जहां पे भी चूनट डालेंगे तो स्टार्ट करते हैं कोई भी एक साइड आप पकड़ लीजेगा और इसमें दोनों साइड जो श्लाई हमने लगाए है इसके दोनों साइड हमने इस तरह से एक-एक इंच पे निशान लगा लेना है यह देखे इस तरह से निशान लगा लेना है और ब भाहर की तरफ प्ल Warum Il डलती है इस तरह से लिए इस तरह से बहर की तरफ प्लorgt डॉस्त डालनी है और जो यह कॉरनर आ जाता है इससे मार की तरफ डलेंगी और प्लत अंदर की तरफ डालनी है तो जैसे सलै होगी मैं आपको दिखाती हूँ तो चलिए जाय करते हैं अब ये बेल्ट हमने ली है और इस में जो फ्रन्ट हमने बनाया है उस साइड से हमने इसको अटेज़ करना है तो इससलाय के ऊपर लिखनी है यहवाली जलाई है, इसको सलाई के उपर रखना है इस तरह से और जो belt है उसको नीचे की तरह रखना है और जो हमारा फैबरिक है जिसमें चुनाट हमने डाल ली है वो उपर की तरह रखना है तो चलिए सलाई की तरह चलते हैं फिर आपको अच्छे से दिखाते है तो देख निए दोती जलवार का उपर कपड़ा उसमें जो कॉर्णर हमारा वारा है वह बिल्कुल एक दूसरे के उपर आने चाहिए मतलब हमारी प्लिट्स जो हैं बिल्कुर पर्फेक्ट डाल रही है तो इस बात का हमने ध्यान रखना है अब यहां से क्या होगा हमारी जो प्लिट्स डाल रहे थे हम उनकी डारेक्शन चेंज हो जाएगी वह बाहर की तरफ पहले हम अंदर की तरफ डाल रहे थे अब यह अब इस बात का ध्यान रखना है कि जो इसकी बैल्ट की स्लाई आएगी वह उपर वाला हिस्सा जो है जहां पर हम प्लिट्स डाल रहे हैं इसकी स्लाई के बिल्कुल उपर एक्विल आनी चाहिए तो इस तरह से यह देखिए स्लाई के उपर स्लाई रखते हुए जितना भी इस सारी प्लिट्स में डाल के तब आपको पूरी सलवार दिखाती है अब यह देखिए पूरी प्लिट्स में डाल ली है बैल्ट हमारी अटैच हो गई है अब इसमें उपर की साइट स्लाई लगाएंगे तो यह उपर की तरफ कपड़ा पकड़ते हुए और यहां से उपर इस तरह से मोड़ते हुए और एक बार फिर इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसमें पूरे में यहां से शुरू करके यहां तक पूरी सलाई लगा देंगे दोनों पाउंचे हमने इसी तरह से त्यार करने यह वाले पर बिए ऐसे मार्किंग करी थी तो उस पे भी हमने ऐसे सलाई लगा के त्यार कर लेना है अब आती है बीच की सलाई की बारी जहां ते से हमने कट लगाया था और जहां से नीचे तक हमने पहुंचे की सलाई करी है इससे उपर का जितने फैबरिक बचता है उससे क्यामना आसन से आसन मिलाना है और दोनों टांगों की इस तरह से सल यहाद सुन्दर इसका लुक आया है पिल्कुल देखने से लग रहा है कि रेडिमेट ही हमने खरीदा हुआ है तो आप भी सूट को जरूर बनाएगा अपने कमेंट्स मुझे जरूर बेजा कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज जल्दी से स सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना प्यार ऐसे ही बनाए रहे तो यह थी आज की वीडियो थैंक यू वेरी मुच फ्रेंज बाबाई टेक केर